नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Pk educational youtube channal पर। दोस्तों सबसे पहले तो अगर आप लोगों ने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को जरूर प्रेस करें।
हेलो गाइस, मैं PRADEEP KUMAR और आज मैं आपके साथ यहाँ पे डिस्कस करूँगा यूजीसी नेट जून 2018 का पेपर फर्स्ट और साथ ही साथ उसका ऑफिशियल आंसर भी बताऊँगा। तो साथियों मेरे साथ वीडियो के अंत तक बने रहे और अगर वीडियो पसंद आए तो जरूर वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। तो जैसे कि आप सभी देख रहे हैं यहाँ पे पेपर फर्स्ट जून 2018, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि यहाँ पे जो है वो फर्स्ट पेपर में जो है वो 50 क्वेश्चन पूछा जाता है और सबके लिए जो ये जो पेपर होता है वो कॉमन होता है, सबके लिए एक जैसा होता है। फर्स्ट जो क्वेश्चन था यहाँ पे हमारे पास वो यहाँ पे पैराग्राफ पूछा गया था। पैराग्राफ को तो मैं यहाँ पे नहीं पढ़ पाऊँगा इतना सारा, अगर पढ़ने लग गया तो हमारा जो है 2 घंटे लग जाने वीडियो ख़त्म होते होते। तो पहला जो है आप इसको क्या है यहाँ पे वीडियो रोक भी सकते हैं और क्या स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं पैराग्राफ का। मैं यहाँ पे वीडियो रोक लेता हूँ थोड़ी सी। उसके बाद जो है फर्स्ट जो क्वेश्चन था इसके जो आंसर है, जो पांच जो क्वेश्चन है वो सारे आपको पैराग्राफ में मिल जाएंगे। तो पैराग्राफ को थोड़ा ध्यान से पढ़े। फर्स्ट जो क्वेश्चन है वह प्रौद्योगिकी आगतों के लाभ का परिणाम होगा। तो इसका जो राइट आंसर जो निकलना था वो था टू, टू निकलना था, अनियंत्रित प्रौद्योगिकी वृद्धि। नेक्स्ट है अधिक उत्पादन रोजगार पैदा करने के लिए आवश्यक है। तो इसका जो राइट आंसर है वो 2 होगा, प्रौद्योगिकी और व्यापक अनुप्रयोग। क्वेश्चन नंबर थर्ड जो था प्रौद्योगिकी की अनुपस्थिति में किसका मार्ग प्रशस्त होगा। इसका जो राइट आंसर जो था वो फर्स्ट था A C D, A C D. Next है विकसित भारत में कल्पना को साकार करने के लिए आवश्यक है। इसका जो राइट आंसर जो था वो था ए, केंद्रित प्रौद्योगिकी शक्ति का विकास। फिर है उपरोक्त गद्यांश के अनुसार निम्नलिखित में से कौन से कौन चौथे आयाम को इंगित करता है। तो इसका जो राइट आंसर है वो 4 होगा, ए सी डी, ए सी और डी। नेक्स्ट है नीचे दो आधार वाक्य ए और बी दिए है, जो इनसे क्या चार निष्कर्ष निकाले गए हैं। आपको क्या है उचित निष्कर्ष इसमें से निकालना था जो बिल्कुल सही हो। तो ए जो दे रखा है वो अधिकांश नर्तक शारीरिक रूप से फिट है और बी है अधिकांश गायक नर्तक है। तो इसका जो राइट आंसर जो था वो था सी, बी और सी। बी और सी क्या है इसके सही निष्कर्ष निकलने थे। अधिकांश गायक शारीरिक रूप से फिट है और अधिकांश नर्तक गायक है। क्वेश्चन नंबर 7 है वाराणसी का कोड जो है W C U B E G Z Q है, तो कोलकाता का कोड क्या होगा। तो इसका जो राइट आंसर जो निकलेगा वो ए निकलेगा जब आप इसको सोल्व करेंगे। अगर मैं यहाँ, मैं तो यहाँ पे सोल्व नहीं कर पाऊंगा, अगर करने लगा तो फिर हमारा जो वीडियो है वो क्या है बहुत ही ज़्यादा लंबा हो जाता है।
फिर नेक्स्ट है, यहाँ पे एक महिला ने अपने पति से राकेश का परिचय कराते हुए कहा कि उसके भाई के पिता मेरे दादा के इकलौते पुत्र है। यह महिला राकेश की क्या लगती है? इसका जो राइट आंसर है वो बहन होगा, वो महिला क्या राकेश की बहन लगेगी। नेक्स्ट है अभिकथन और तर्क दे रखे थे यहाँ पे भी। अभिकथन जो है वो कक्षा में कुशल ढंग से संप्रेक्षण करना एक स्वाभाविक क्षमता है। तर्क जो दे रखा था वो कक्षा में प्रभावी प्रभावी शिक्षण के लिए संप्रेक्षण प्रक्रिया का ज्ञान होना आवश्यक है। इसका जो राइट आंसर जो था वो था ए, ए गलत है किंतु आर सही है। नेक्स्ट है निम्नलिखित क्वेश्चन नंबर टेन है, निम्नलिखित में से कौन सा आगमनात्मक तर्क में पूर्वकल्पित है? तो ये इसका जो राइट आंसर जो था वो था प्रकृति में सामंजस्य। फिर है क्वेश्चन नंबर इलेवन जो है वो है प्रज्ञा की श्रेष्ठता किसी एक विषय के बारे में एकाग्रता शक्ति पर उसी प्रकार निर्भर करती है जिस प्रकार कनकेव दर्पण उस पर पड़ने वाले सभी किरणों को एक बिंदु पर संग्रहित करता है। यह किस प्रकार के तर्क का क्या है भाई, एक उदाहरण है, तो ये है मनोवैज्ञानिक तर्क होगा। फिर नेक्स्ट जो है वो है दो संख्याओं का अनुपात दो पॉइंट पाँच पाँच है, दोनों दोनों संख्याओं में अगर सोलह जोड़ा जाए तो इसका अनुपात एक पॉइंट दो हो जाता है, तो दो वो दो संख्या कौन सी होगी? इसका जो राइट आंसर है वो थर्ड आएगा, बीस और पचास। फिर है कक्षागत संप्रेक्षण में कुछ उद्दीपकों को स्वीकार्यता और अस्वीकार्यता के बीच विभेदन किसका आधार है? इसका जो राइट आंसर जो है वो है फोर, चयनात्मक ध्यान का। फिर नेक्स्ट है आपके पास श्रृंखला दे रखी थी A B D D G K H M S M T B S B I, तो इसका जो राइट आंसर जो निकलना था वो निकलना था four, J K W Z K W. Next question number fifteen, निम्नलिखित में से कौन सा कथन वेन चित्र के संदर्भ में सही है? तो इसका जो राइट आंसर है वो फोर होगा। इसमें न्याय वाक्य के मानक के रूप में दो वाक्यों के लिए परस्पर व्याप्त दो वृत्तों की आवश्यकता होती है। ये जो है मैं आपको जो करवा रहा हूँ वो है यूजीसी नेट जून 2018 का पेपर है। 2000 दिसंबर का जो पेपर हुआ था जून में वो ऑनलाइन हुआ, ऑनलाइन मोड में हुआ था। बाकी अगर आप चाहते हैं कि अगर मैं आपको 2018 से पहले के जो प्रीवियस ईयर के पेपर भी क्या है आपको बताऊं तो प्लीज़ उसके लिए आप क्या है वीडियो के अंत में कमेंट ज़रूर करें। नेक्स्ट है question number sixteen. Question number sixteen है अभिकथन एक कक्षा संप्रेक्षण एक क्रियान्विकारी प्रक्रिया है। इसका तर्क दो दे रखा था वो कोई भी शिक्षक इस मान्यता के अंतर्गत कार्य नहीं करता है कि छात्रों की अनुक्रियाएं सादृश्य होती है। तो इसका जो राइट आंसर है वो फोर था, ए सही है किंतु आर गलत है। पालतू पशु खूंखार होते हैं यदि इस प्रक्षेपित प्रतिज्ञापित को असत्य मान लिया जाता है। तो निम्नलिखित में से किस आधार वाक्य आधार किस आधार वाक्य आधार वाक्य को निश्चित रूप से सत्य मानने का दावा किया जा सकता है? तो सही कूट आपको इसमें दर्शाना था। इसका जो राइट आंसर जो था वो था बी, ए और बी को सही मान मान सकते हैं। सभी पालतू पशु खूंखार होते हैं और अधिकांश पालतू पशु क्या है, खूंखार नहीं होते। नेक्स्ट है, श्रृंखला दे रखी थी आपके पास एक पाँच पंद्रह उन्नीस। इसका जो राइट आंसर जो निकलना था वो निकलना था थर्ड, फोर्टी सेवन आना था यहाँ पे, जहाँ पे ब्लैंक्स दे रखा है। नेक्स्ट है, मानव संप्रेषण प्रक्रिया के विवरण के लिए निम्नलिखित में से कौन सा समुच्चय सही है? तो इसका जो राइट आंसर आना था वो आना था third, A B C D. एक यह अशाब्दिक संप्रेषण विचारों का उद्दीप्त कर सकते हैं। बी है संप्रेषण को अर्जित क्षमता है, संप्रेषण को सार्वभौमिक समाधान नहीं है और संप्रेषण खंडित नहीं हो सकता है। ये आने थे चार और ये नहीं आने थे दो। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, शिक्षक द्वारा कक्षा में छात्रों को दिए गए आरंभिक संदेशों को का बाद में अंत क्रिया स्थापित करने के लिए महत्वपूर्ण होना आवश्यक है। आर जो इसका दिया गया था वो दिया था संप्रेषण प्रक्रिया में अपेक्षाकृत अधिक नियंत्रण का निहार छात्रों द्वारा अधिगम की अपेक्षाकृत अधिक नियंत्रण होता है। तो इसका जो राइट आंसर जो था वो था ए, ए गलत है किंतु आर सही है। उसके बाद जो है आपके पास टेबल दे रखा था, आप सभी जानते हैं कि टेबल से जो है पांच क्वेश्चन पूछे जाते हैं। टेबल को आप ठीक से देख लें, फिर उसी के बेस पे क्या है सारे आंसर जो है ये हमारे निकल निकलते हैं। तो यहाँ पे जो है वर्ष 2014 में देश की जनसंख्या कितनी थी मिलियन में, तो वो थी दो पॉइंट सेवेंटी नाइन जो है इसका आंसर निकलेगा जब आप इसको सोल्व करेंगे। वर्ष 2012 और 16 की अवधि में चावल का औसत उपभोग मिलियन किलोग्राम कितना था, ये था सौ पॉइंट वन, हंड्रेड पॉइंट वन। देश की जनसंख्या किस वर्ष में सर्वाधिक थी, ये थी 2016 में। नेक्स्ट है कुछ वर्ष से कुछ वर्ष में पिछले वर्ष की तुलना में चावल का उपयोग में सर्वाधिक प्रतिशत वृद्धि हुई किस वर्ष में, सॉरी वो है 2014। फिर है क्वेश्चन नंबर 25, किस वर्ष की अवधि में निर्यात और उपभोग का अनुपात सर्वाधिक था, यह जो था वो था 2012 में। फिर उसके बाद है कंप्यूटर से क्वेश्चन था 26, भंडारण के की निम्नलिखित इकाइयों का सही क्रम में रखिए जिसमें पहले लघुत्तम इकाई से प्रारंभ करते हुए दीर्घतम इकाई की ओर चलते जाए। तो इसमें जो है आंसर जो आना था वो आना था, पहले आना था एफ बीट, फिर बी आना था बाइट, फिर आना था किलोबाइट, ओ किलोबाइट, फिर ए आना था F B A, F B A, इसमें एफ बी ए, इसमें भी एफ बी ए, फिर आना था मेगाबाइट, फिर सी आएगा, फिर उसके बाद जो है मेगाबाइट के बाद जो है वो आता है गीगाबाइट, यानी कि ई, तो इसमें ई है, इसका मतलब ये जो है फोर्थ जो है राइट आंसर था। गीगाबाइट आता है और फिर लास्ट में जो है वो टेराबाइट आता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन जो है, अंत वायु प्रदूषण के स्वास्थ्य के लिए एक गंभीर खत, वायु प्रदूषण स्वास्थ्य के लिए एक गंभीर खतरा है, अभिकथन था, तर्क दे रखा था वायु प्रदूषण में वायु प्रदूषकों के विसर्जन अपेक्षाकृत सीमित होता है। तो इसका जो राइट आंसर जो था वो टू था। ए और आर दोनों सही है, परंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं है। नेक्स्ट, भारत में विश्व में भारत की विशालतम उच्च शिक्षा प्रणाली कौन से देश के बाद आती है? ये जो आती है वो आती है चीन और संयुक्त राज्य अमेरिका के बाद, इसीलिए इसका जो आंसर है वो ए होगा, ए और सी। नेक्स्ट है, भारत में नदियों में निम्नलिखित में से किसको प्रदूषण का प्रमुख स्रोत माना जाता है? इन्वायरमेंट से था, ये था अवशोषित बहित मल। नेक्स्ट है, निम्नलिखित ईमेल फीड्स में स्वामी को संदेश मिलने पर कौन से ईमेल पता को क्या है जान सकेगा? तो इसका जो राइट आंसर जो था वो था थर्ड, राम और at the rate test dot com, Raj at the rate test dot com और Ravi at the rate test dot com. Next है, जेंडर बजटिंग के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? यहाँ पे थोड़ा ठीक से नहीं दिख रहा है। तो इसका जो राइट आंसर जो था वो था बी, बी और डी, बी और डी। इसमें महिलाओं पर सरकार के बजट का प्रभाव का मूल्यांकन किया जाता है और डी जो है वो है यह एक बजटिंग नमोन्वेष है। प्रधानमंत्री शोध फेलोशिप निम्नलिखित में से किसमें पीएचडी कार्यक्रम करने वाले छात्रों के लिए दी जाती है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है ए, आई I T और आई I S C. फिर नेक्स्ट है, भारत में नागरिक केंद्रित प्रशासन में निम्नलिखित में से कौन सी बाधाएं हैं? इसका जो राइट आंसर जो था वो था ए, ए और बी। सरकार नौकरशाही को सख्त और अनम्य अभिवृत्ति और कानूनों और नियमों को अप्रभावी क्रियान्वयन। विपक्ष का नेता उन समितियों का सदस्य होता है जो चयन करते हैं। इसका जो राइट आंसर है वो थर्ड था, ए बी सी। केंद्रीय सूचना आयुक्त का, केंद्रीय सतर्कता आयुक्त का और राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग के अध्यक्ष का। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, एक नए लैपटॉप का निर्माण किया गया है जिसका भार कम है और अधिक लघु है और अपने पूर्ववर्ती मॉडल की तुलना में कम बिजली का उपयोग करता है। इसको बनाने में निम्न में से किस प्रौद्योगिकी का उपयोग किया गया है? इसको जो बनाने के लिए वो सॉलिड स्टेट हार्ड ड्राइव प्रौद्योगिकी का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है, भारत में कुल विद्युत उत्पादन में इन इनके योगदान के परिप्रेक्ष्य में ऊर्जा स्रोतों को सही क्रम की पहचान कीजिए। ताप विद्युत संयंत्र जिसको टी पी पी लिखा गया है, थर्मल पावर प्लांट। फिर विशाल जल विद्युत परियोजनाएं लार्ज हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट, फिर है परमाणु ऊर्जा एन ई न्यूक्लियर एनर्जी, और फिर है नवीकरणीय ऊर्जा आर ई से दे रखा है रिन्यूएबल एनर्जी, जिसमें सौर ऊर्जा, वायु ऊर्जा, जैव मात्रा और लघु ऊर्जा विद्युत परियोजना सम्मिलित है। तो इसका जो राइट आंसर है वो थर्ड निकलना था, पहले आना था थर्मल पावर पावर पावर, फिर आना था एल एच पी, फिर आर ई, फिर N E nuclear energy, renewable energy और इस तरह से जो भी है। फिर नेक्स्ट है, प्राकृतिक विपदाओं में निम्नलिखित में से किसका निश्चित प्रारंभ और अंत नहीं होता? ये जो है वो सूखे का नहीं होता, कोई पता नहीं होता सूखा कब से कब तक पड़ रहा है, पर कब से शुरू होता है और कब क्या है इसका अंत होता है। आईसीटी शब्द के बारे में निम्नलिखित में से कौन से कौन सा या कौन से कथन सही है? तो इसका जो राइट आंसर है ओनली, इसका जो राइट आंसर है वो क्यू होगा। आईसीटी के अंतर्गत परिणामी अवधि की सम्मिलित है, जिसके अंतर्गत श्रव्य, दृश्य, दूरभाष और कंप्यूटर संगणक नेटवर्क के साथ समान केबलिंग प्रणाली द्वारा संयोजित किए जाते हैं। नेक्स्ट है कंप्यूटर मेमोरी के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कौन सा या कौन से कथन सही है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है केवल क्यू। रैंडम एक्सेस मेमोरी क्या है? वोलेटाइल मेमोरी का एक रूप है। नेक्स्ट है ताप विद्युत, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, ताप विद्युत संयंत्रों में उत्पादित फ्लाई एश और पर्यावरण हितैषी साधन है जिसमें किस किस में उपयोग किया जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है ए बी सी डी, यानी कि सभी आएंगे। सूक्ष्म पोषक के रूप में कृषि में, बंजर भूमि के विकास में, बांध और जल धारण संरचनाओं में, ईंट जल में, ईंट उद्योग में। बाकी अगर आप चाहते हैं कि दिसंबर 2019 का जो एग्ज़ाम हुआ था उसका भी जो क्या है आपको जो पेपर है वो मेरे यूट्यूब चैनल पे मिल जाएगा, और साथ ही उसका जो मैं आपको क्या है डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक भी दे दूँगा, तो अगर आप उसको भी देखना चाहें तो आप देख सकते हो। बाकी प्लीज़ मेरी आप लोगों से फिर से एक रिक्वेस्ट है, अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। नेक्स्ट है ताप विद्युत संयंत्रों में उत्पादित फ्लाई एश एवं पर्यावरण हितैषी साधन है, इस जिसका किस में उपयोग किया जाता है? इसका जो उपयोग किया जाता है ए बी सी डी, इसका जो राइट आंसर होगा। ये हो गया था हमारा ये क्वेश्चन। नेक्स्ट है question number fourteen forty one आएगा, क्रियाकलापों के निम्नलिखित समुच्चय में से कौन सा समुच्चय क्रियात्मक शोध रणनीति के चक्रीय पद्धति को इंगित करता है? चक्रीय पद्धति को, चक्रीय पद्धति जो है यहाँ से जो क्या है दिसंबर 2019 में भी क्या है क्वेश्चन पूछा गया था कि भाई कौन सा शोध क्या है चक्रीय पद्धति अपनाता है या कौन सा शोध क्या है एक चक्रीय है, साइक्लिक वो है रिसर्च है।
नियोजन, क्रियान्वित, प्रक्षेपण करना और गहन चिंतन करना, इसका जो राइट आंसर है वो फर्स्ट था। फिर नेक्स्ट जो दे रखा हुआ है, नीचे दिए गए मूल, मूल्यांकन प्रक्रियाओं में उसकी पहचान कीजिए जिसको निर्णात्मक मूल्यांकन कहा गया है। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करते हुए अपने उत्तर को चुनिए। तो इसका जो राइट आंसर जो था वो था A B D F, B D और एफ। बी जो है वो है शिक्षा कक्षा में छात्रों के साथ अंतक्रिया के दौरान सुधारात्मक प्रतिपुष्टि प्रदान करता है। सी जो है वो शिक्षा शिक्षक कक्षा में छात्रों के संदेह को स्पष्ट करता है। और एफ जो है वो है शिक्षक प्रश्न पत्र प्रश्न उत्तर सत्र के माध्यम में अभिकर्म अधिकर्मकर्ता को अभिप्रेरणा में वृद्धि करता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री जो है वो यहाँ पे आपको क्या सुमेलित करना था, आपके पास दे रखा है शिक्षण विधि और उसकी क्या है सफलता, प्रभाव या आवश्यकताएं, मूल आवश्यकताएं। जैसे व्याख्यान देना जो है इसका जो राइट आंसर जो था जो आएगा इस क्वेश्चन का वो आएगा फोर। फर्स्ट का जो है वो थर्ड है, जैसे जैसे यहाँ पे मिलाया गया पहले ऑलरेडी। बी का जो है वो फोर्थ होगा, समूह में चर्चा, शिक्षण उपकरणों का उपयोग। सी का जो है वो टू होगा, विचारवेश प्रक्रिया, ये है बड़ी संख्या में विचारों का समावेश करना। और अनुक्रमित अनुदेश की पद्धति, ये जो है फर्स्ट होगा, प्रतिपुष्टि सहित लघु पदों की प्रस्तुति। यह था हमारा question number forty three. Question number forty four जो है वो है शोध पदों को निम्नलिखित में से कौन सा क्रम वैज्ञानिक विधि से के निकट है? तो इसका जो राइट आंसर जो है वो आएगा थर्ड, समस्या की स्थिति को अनुभव करना, पहले समस्या का चयन होता है, फिर वास्तविक स्थिति की पहचान करना, वास्तविक स्थिति की परि वो क्या स्थिति की पहचान की जाती है और उसको परिभाषित किया जाता है, फिर उसकी क्या परिकल्पना का निर्माण किया जाता है, फिर प्रस्तावित संसाधन के परिणाम और निगमित करना और परिकल्पना का कार्य में परीक्षण करना, टेस्टिंग ऑफ हाइपोथेसिस। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, निम्नलिखित में कौन सा समुच्चय शिक्षण की प्रकृति और उद्देश्य को उत्तम ढंग से विवरण प्रस्तुत करता है? तो इसका जो राइट आंसर जो था वो था four, A C F. A C F. A जो है वो है शिक्षण और अधिगम अवांछित रूप से संबंधित है। सी जो है वह समस्त शिक्षण और सरोकार छात्रों के कुछ प्रकार के रूपांतरण को सुनिश्चित कर, करने से होता है। और शिक्षण एक सामाजिक कृत्य है जबकि अधिगम एक व्यक्तिगत कृत्य है। Question number forty forty six जो है वो शोध नैतिकता की समस्या शोध क्रियाकलापों के किस पहलू से संबंधित है? तो इसका जो राइट आंसर जो है वो है ए, साक्ष्य आधारित शोध रिपोर्ट से।
क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन है, यहाँ पे भी आपको क्या है सुमेलित करना था, जोड़े मिलाना थे। यहाँ पे आपके पास शोध रिसर्च दे रखा है और उसकी करेक्टरिस्टिक्स दे रखी है दूसरे साइड। तो इसका जो राइट आंसर जो आना था वो आना था टू, ए का जो है टू टू होगा। मौलिक शोध जो है सिद्धांत निर्माण के माध्यम से प्रभाव उत्पादक वाक्य व्याख्या का विकास करना है। फिर बी का जो है वो फोर होगा। व्यावृत शोध जो है विविध स्थानों में उपयोग के लिए सिद्धांत को प्रयोजकता को खोजबीन करना। और उसके बाद जो है सी का जो है वो थर्ड आएगा, क्रियात्मक शोध है, हस्तक्षेप के उपयोग के माध्यम से प्रचलित स्थिति में सुधार लाना। और लास्ट जो है डी का जो है वो वन होगा, मूल्यांकन परक शोध जो है हस्तक्षेप के अनुभूत और प्रभाव का पता लगाना। तो इस तरह से नेक्स्ट जो है वो फोर्टी एट, निम्नलिखित में से किस क्रियाकलाप में सृजनशील और समीक्षात्मक चिंतन के लिए संपोषण की अधिक क्षमता है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है फोर, शोध सम्मेलन में भागीदारी। फिर फोर्टी नाइन है, अभिकर्म अधिगमकर्ता को निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता शिक्षण की प्रभाव उत्पादकता के अत्यंत रूप से संबंधित है? तो इसका जो राइट आंसर है वो थर्ड है, अधिगमकर्ता का पूर्व अनुभव। फिर क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन लास्ट जो हमारे पास वो है, समस्त शिक्षण का उद्देश्य अधिगम को सुनिश्चित करना होना चाहिए। तर्क दे रखा है समस्त अधिगम शिक्षण का परिणाम होता है। तो इसका जो राइट आंसर जो है वो है फोर, ए सही है लेकिन आर गलत है, ए सही है किंतु आर गलत है। तो इस तरह से क्या है हमारा जून दो हज़ार अठारह का है वो एग्ज़ाम पूछा गया था। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई होगी तो ज़रूर वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग तक इसका फ़ायदा पहुंच सके। और साथ ही साथ एक बार फिर से मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूं, अगर आप चाहते कि इससे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर भी मैं आपको करवाऊं, आपको बताऊं, तो प्लीज़ उसके लिए भी जो क्या है कमेंट ज़रूर करें। आज की इस वीडियो में बस इतना ही, नमस्कार।